Youth Unite के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आप कैसे हैं? क्या आप इन एपिसोड का आनंद ले रहे हैं? मुझे उम्मीद है कि आप ले रहे होंगे और यही हमारा हार्दिक इरादा है। पिछले एपिसोड में हमने दिल से संवाद करने के बारे में सीखा है। हमने संचार को ज़रूरतों की चेतना के लेंस से समझा है और संचार में सुनने के महत्व के बारे में सीखा है। हमने संचार के ऐसे प्रकारों को जाना है जो हमें एक दूसरे से जोड़ते और अलग करते हैं। हमने यह समझा है कि खुद को दूसरे व्यक्ति के स्थान पर रखना और संघर्ष को हल करना क्या होता है। तो आगे क्या? तो दिल से संवाद करने की इस नई भाषा के साथ आइए खुद के साथ, अपने आसपास के लोगों के साथ और अपने निर्माता के साथ भी दिल से जुड़ने के लिए आगे बढ़ें। हम कहानियों, व्यक्तिगत अनुभवों को साझा करने, आत्मचिंतनशील प्रश्नों, उद्धरणों और रूपकों की मदद से यह अन्वेषण करेंगे। अब मैं आपको इन प्रश्नों पर विचार करने के लिए आमंत्रित करती हूँ। क्या मेरे कोई संपर्क या संबंध हैं? एक सार्थक संबंध क्या है? और हमारे जीवन के सभी सार्थक संबंधों और रिश्तों की नींव में क्या निहित है? तो पहला प्रश्न, क्या मेरे कोई संपर्क या संबंध हैं? यहाँ मैं बताना चाहूँगा एक छोटा सा इंटरव्यू जो हुआ और किसका इंटरव्यू लिया जा रहा था। एक संत का साक्षात्कार एक प्रसिद्ध शहर में एक प्रतिष्ठित पत्रकार द्वारा लिया जा रहा था, जहां संत से एक बहुत ही रोचक प्रश्न पूछा गया, संपर्क और संबंध में क्या अंतर है? संत मुस्कुराए और पत्रकार से प्रश्न करने लगे। संत ने जो पहला प्रश्न पूछा वह था, आपके परिवार में कौन-कौन है? इस पर पत्रकार को लगा कि संत प्रश्न को टालने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने फिर भी उत्तर दिया, हम तीन हैं, हम सभी विवाहित हैं और हमारे पिता हैं। तो संत ने अगला सवाल पूछा, आप अपने पिता से कितनी बार बात करते हैं? यह सवाल सुनकर पत्रकार को थोड़ा गुस्सा आया और उसने कहा, कभी-कभी मैं उनसे बात करता हूँ लेकिन बहुत बार नहीं। तो उसका अगला सवाल था, और क्या आप उनसे हाल ही में मिले हैं? तो उसने कहा कि हाँ, करीब दो साल पहले, हाल ही में नहीं बल्कि पिछले क्रिसमस पर मिले थे। तो संत ने फिर से उससे सवाल पूछा, क्या आप अपने भाई बहनों से भी मिले हैं?
तो अब पत्रकार इस सवाल से बहुत खुश नहीं है। उसे लगा कि जैसे उसका इंटरव्यू हो रहा है, अब स्थिति इसके उलट है। हालांकि उसने फिर भी जवाब दिया कि हाँ, भाई बहन भी उस क्रिसमस के मौके पर साथ थे। तो संत ने अगला सवाल पूछा कि क्या आप सभी एक साथ बैठे थे, क्या आप सभी ने खाना खाया और आप सभी कितने समय तक वहाँ रहे? तो उन्होंने कहा, हम तीन दिन वहाँ रहे और हाँ, हमने साथ में खाना खाया। और इस समय तक इस पत्रकार के दिल में कुछ दरार पड़ गई और आंसू बहने लगे। और इस समय संत ने इस पत्रकार का हाथ पकड़ लिया और कहा, मेरे प्यारे दोस्त, मेरा आपको दुख पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। हालांकि अगर मैंने ऐसा किया है तो मैं क्षमा चाहता हूं। और यही है कनेक्शन और संपर्क के बीच का अंतर। आप निश्चित रूप से अपने भाई बहनों के संपर्क में हैं, अपने पिता के संपर्क में हैं, लेकिन यह कनेक्शन नहीं है। आज ये हम में से कई लोगों की वास्तविकता बन गई है। कनेक्शन के नाम पर अपने डिवाइस से जुड़े रहना सतही है। हम सभी के पास हजारों संपर्क हैं, लेकिन कोई वास्तविक कनेक्शन नहीं है। संबंध जितना हम समझते हैं उससे कहीं अधिक गहरे होते हैं। विचारों का आदान प्रदान, एक दूसरे की बात सुनने के लिए दिल से चर्चा करना कुछ ऐसा है जिसके लिए समय चाहिए, इसके लिए प्रयास की आवश्यकता है। और यह सब करने के लिए हमें अपनी दुनिया से बाहर आने की आवश्यकता है जिसमें हम में से अधिकांश लोग खोए हुए हैं। संबंध हमेशा आत्मा से होता है। ये आप सभी के दिलों के बीच है कि कुछ पल रुकें और कुछ और सवालों पर विचार करें। सबसे पहले, मुझे कौन से संबंध और कनेक्शन सबसे अधिक पसंद हैं और क्यों? अगला सवाल, मेरे जीवन में कौन से संबंध और कनेक्शन हैं जहां मैं तनावग्रस्त और तनावग्रस्त महसूस करता हूं और ऐसा क्यों है? और अगर मैं इसके बारे में जानता हूं तो मैं इसके बारे में क्या कर रहा हूं? सार्थक संबंध हमें ज्ञान और ऊंचाई प्राप्त करने में मदद करते हैं और वे हमें प्रेरित करते हैं, हमें कई चीज़ों पर हमारे दृष्टिकोण को बदलने के लिए प्रेरित करते हैं और कभी-कभी वे हमें प्रतिमान परिवर्तन की ओर ले जाते हैं और हमें बदलने की शक्ति रखते हैं। मैं खुद को भाग्यशाली मानती हूँ कि मेरे निजी और पेशेवर जीवन में मेरे कुछ सार्थक संबंध हैं। निजी जीवन में मेरा भाई हमेशा मेरे साथ रहता है। हम दोनों की अपनी अपनी व्यस्त ज़िंदगी है, हमारे अपने अपने उतार चढ़ाव हैं, लेकिन फिर भी जब भी हमें एक दूसरे की ज़रूरत होती है, हम जानते हैं कि हम बस एक फ़ोन कॉल की दूरी पर हैं। और अपने पेशेवर जीवन के बारे में बात करते हुए मैं फिर से मानती कि मैं भाग्यशाली हूँ क्योंकि मुझे हर साल नए छात्रों के एक नए बैच से मिलने का मौका मिलता है और हम शिक्षक छात्र के रिश्ते से ज़्यादा सहकर्मी कोच का रिश्ता साझा करते हैं। और इस रिश्ते की खूबसूरती यह है कि वे कक्षाओं के बाद भी मेरे साथ बैठते हैं और अपनी दिन प्रतिदिन की चिंताओं, अपनी चुनौतियों को साझा करना पसंद करते हैं। और कभी-कभी यह उनके रिश्ते होते हैं, कभी-कभी यह उनके अंक होते हैं, कभी-कभी यह उनका ब्रेकअप भी होता है और यह एक पारस्परिक लेन देन है जो होता है। जैसा कि मैंने उल्लेख किया है कि यह सहकर्मी कोच का रिश्ता है। मैं उनसे सुझाव लेती हूँ, कभी-कभी मेरी गतिविधियों के बारे में, कभी-कभी कुछ मॉड्यूल के बारे में, और वे शानदार विचार लेकर आते हैं। और शिक्षण और सीखने की प्रक्रिया में हमारी साझेदारी बहुत ही सुंदर है। बिंब प्रश्न में गोता लगाएं। मैंने अपने कनेक्शन को जीवित, सार्थक और दिल से बनाए रखने के लिए क्या कदम उठाए हैं या नहीं उठाए हैं? तो जब हमने सार्थक कनेक्शन के बारे में चर्चा की तो यह हमें हमारे अगले प्रश्न पर ले आता है, हमारे जीवन के सभी सार्थक कनेक्शन और रिश्तों की नींव क्या है? इस गहन प्रश्न पर कुछ प्रकाश डालने के लिए मैं यहाँ दो भाइयों और उनकी माँ की कहानी सुनाती हूँ। रोशन उत्सुकता से देख रहा था जब उसकी माँ ने रात का खाना बनाया और उसे खाने की मेज़ पर खूबसूरती से सजाया और फिर उसने तस्वीरें खींचनी शुरू कर दी और उसे व्हाट्सएप पर किसी को भेज रही थी। तो रोशन ने अपनी माँ से पूछा, माँ तुम क्या कर रही हो और ये तस्वीरें किसे भेज रही हो? माँ ने मुस्कुराते हुए कहा कि मैं ये तस्वीरें तुम्हारे भाई राजीव को भेज रही हूँ जो अभी हॉस्टल में है। तो रोशन फिर से थोड़ा हैरान हुआ और उसने ऐसा करने का कारण पूछा। तो उसने कहा कि राजीव ने अनुरोध किया है कि जब भी मैं अपना लंच और डिनर बनाऊं तो उसकी एक तस्वीर भेजूं ताकि उसे हॉस्टल का खाना खाने की प्रेरणा मिले। ये सुनकर रोशन थोड़ा नाराज़ हुआ और उसने फ़ोन उठाया और अपने भाई को फ़ोन किया कि ये कौन सी नई दिनचर्या है जो तुमने हमारी माँ को अपनाने के लिए कहा है? तुम उसे इतना परेशान क्यों कर रहे हो? तुम बड़े क्यों नहीं हो जाते? तो राजीव ने इस पर थोड़ा गंभीरता से जवाब दिया, भाई पिछली बार जब मैं छुट्टियों में घर पर था तो घर की नौकरानी मुझे बता रही थी कि तुम्हारी माँ पर्याप्त खाना नहीं खा रही है। वह सिर्फ चाय और रोटी खाती है और कभी-कभी दलिया बनाती है और फिर पूरा दिन उदास बैठी रहती है। और फिर जब मैंने उससे पूछा तो मुझे पता चला कि ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम्हारी शादी हो गई है और मैं हॉस्टल में रहने लगा हूँ और हमारे पिता के निधन के बाद वह खुद के लिए खाना बनाने या खुद की देखभाल करने में खुश नहीं रहती।
यह एकमात्र चीज़ और तरीका था जो मैंने सोचा था जो उसे व्यस्त रखें और अपने लिए दो अच्छे भोजन पकाएं, और यही मैं करना चाहती हूँ और यही कारण है कि मैं उसे खाना बनाने के लिए कहती हूँ। तस्वीरें क्लिक करके मुझे व्हाट्सएप पर भेजती है। यह सुनकर रोशन वाकई भावुक हो गया। उसकी आंखों से आंसू बह निकले और उसने कहा, भाई तुम बड़े हो गए हो, प्यार से सब कुछ आसान हो जाता है। हमारे जीवन में ऐसा प्रेम बरसाओ जो कुछ नहीं मांगता। प्रेम एक महान चीज़ है, एक बहुत ही नाजुक चीज़ है, आप इसमें कुछ नहीं मांग सकते। daaji, इस नोट पर मुझे आज की आखिरी कहानी साझा करने की अनुमति दें। एक बार एक अमीर आदमी का टीवी सीरीज पर साक्षात्कार लिया जा रहा था और साक्षात्कारकर्ता ने उससे एक सवाल पूछा कि सर, क्या आपको अपने जीवन में कोई ऐसी घटना याद है जो वास्तव में आपके लिए जीवन बदलने वाला क्षण था? इंटरव्यू देने वाला, जो एक अमीर आदमी था, ने कहा, हाँ, मुझे याद है। और उसने कहा, उस समय जब यह घटना हुई वह भारत में अयोध्या में था और वह बस आराम से सड़क पर चल रहा था और अचानक उसकी नज़र एक आदमी पर पड़ी जो सड़क के किनारे घुटनों के बल बैठा था और उसकी आंखें बंद थीं और वह प्रार्थना कर रहा था। तो ये आदमी उसके पास थोड़ा सा गया क्योंकि उसकी मुद्रा ने उसे आकर्षित किया और उसने देखा कि उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और वह प्रार्थना कर रहा था। इसलिए यह आदमी धैर्यपूर्वक उस आदमी की प्रार्थना समाप्त होने का इंतज़ार कर रहा था और जब उसने अपनी आंखें खोलीं तो इस अमीर आदमी ने उससे पूछा, भाई क्या तुम बताना चाहोगे कि क्या हुआ? तो उसने कहा, हाँ, मेरी पत्नी अस्पताल में है और मुझे उसकी सर्जरी के लिए एक लाख रुपए चाहिए, तो मैं बस उसके लिए प्रार्थना कर रहा। तो अमीर आदमी ने कुछ ऐसा किया जो शायद सड़कों पर नहीं होता। उसने उस समय उसे एक लाख रुपए दिए क्योंकि उसके पास वह थे, और उस आदमी ने उसे स्वीकार कर लिया, वह आदमी जो प्रार्थना कर रहा था। और उसने पहले भगवान को धन्यवाद दिया और फिर उसने अमीर आदमी को धन्यवाद दिया। तो यह रवैया और यह भाव फिर से इस अमीर आदमी को छू गया और उसका अहंकार टुकड़े टुकड़े हो गया क्योंकि वह सोच रहा था कि शायद वह पहले उन्हें धन्यवाद देगा, लेकिन फिर भी वह एक कदम और आगे बढ़ गया और उसने कहा, भाई मुझे तुम बहुत पसंद आए, तुम्हारा व्यवहार, और मैं तुम्हें यह प्रस्ताव देना चाहता हूँ कि जीवन में जब भी तुम्हें किसी मदद की ज़रूरत हो, जब भी तुम्हें पैसे की ज़रूरत हो, मुझे बताना, मदद तुम्हारे पास पहुँच जाएगी। तो इस आदमी ने फिर से भगवान की ओर सिर झुकाया और उसने कहा, भगवान का शुक्र है और फिर उसने इस अमीर आदमी से इस प्रस्ताव का जिक्र किया, इस प्रस्ताव के लिए धन्यवाद, लेकिन जब भी मेरे जीवन में ऐसी ज़रूरत होगी मैं तुम्हें नहीं बुलाऊंगा, मैं उस भगवान को पुकारूंगा जो मेरे दिल में बसता है। तो इस अमीर आदमी ने अपने जीवन में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ का एहसास किया और उसे इस अवधारणा से परिचय हुआ कि एक भगवान है जो हम में से हर एक में बसता है। तो इस बिंदु पर मेरे पास आपके लिए कुछ और आत्मचिंतन प्रश्न हैं। जब मैं दुखी, खुश, क्रोधित या किसी आपातकालीन स्थिति में होता हूँ तो मैं किससे जुड़ता हूँ? मैं इन लोगों तक पहुँचने का चुनाव क्यों करती हूँ? अगला सवाल, मैंने अब तक अपने संपर्कों से क्या सीखा है? और यहाँ मैं इस चर्चा को समाप्त करना चाहूँगी मार्शल रोसेनबर्ग के मेरे पसंदीदा उद्धरणों में से एक के साथ। आपकी उपस्थिति सबसे कीमती उपहार है जो आप किसी दूसरे इंसान को दे सकते हैं। इससे चमत्कार होते हैं, संबंध पनपते हैं और लोग स्वस्थ होते हैं। हमेशा अपने आंतरिक संसाधनों या आंतरिक स्व पर विश्वास रखें, क्योंकि वही देखभाल करने वाला है। आप हमेशा उस पर भरोसा कर सकते हैं जो अपने आंतरिक स्व पर निर्भर है। उच्च स्व वास्तव में स्वतंत्र है। हमें अपने आंतरिक स्व के साथ आंतरिक संबंध को पोषित करने के महत्व को समझना चाहिए, क्योंकि सच्चा नेता, मित्र हमारे भीतर है, लेकिन हम उसके साथ नहीं हैं। इसलिए प्रार्थना हमारे अंत से उसके साथ संवाद करने का वह साधन बन जाती है। हमारे ध्यान में हमारी चेतना हमारे अंतरतम स्व की ओर, हमारे अस्तित्व के केंद्र की ओर बढ़ती है। आज की हमारी चर्चा को संक्षेप में बताते हैं। संबंध हमेशा आत्मा के साथ होता है, यह दिलों के बीच होता है। heartfulness ध्यान इस संबंध को पोषित करता है। यह वह संबंध है जिसे हम समझा नहीं सकते, जो हमारे जीवन को अर्थ देता है और हमें वास्तव में मानव बनाता है। यह हमारा हृदय है जो हमें एक साथ रखता है। सार्थक संबंधों और रिश्तों को धैर्य के साथ पोषित करने के लिए समय और प्रयास की आवश्यकता होती है। सार्थक संबंध के परिभाषित मानदंड प्रेम, परस्पर विश्वास, सम्मान और प्रशंसा हैं। जो व्यक्ति अपने आंतरिक स्व से जुड़ा और निर्भर है, वह केंद्रित है और उसके पास एक आधार है जो सभी संबंधों और संबंधों को सद्भाव के साथ बनाए रख सकता है और पोषित कर सकता है। heartfulness में एक अभ्यास है जो आपको अपने आंतरिक स्व से जोड़ता है। इसे आंतरिक जुड़ाव कहते हैं। तो आइए अब हम आंतरिक जुड़ाव पर एक निर्देशित ध्यान सत्र के लिए खुद को तैयार करें। आपको ध्यान करते समय अपने आंतरिक स्व से जुड़ने के सुझाव प्राप्त होंगे। बने रहें और इस प्रार्थना को करते समय निर्देशों का पालन करें।
हम अपनी यात्रा में वर्तमान क्षण का सम्मान करते हैं और साथ ही यह स्वीकार करते हैं कि यात्रा जारी रहनी चाहिए। heartfulness प्रार्थना सोते समय दस से पंद्रह मिनट के लिए की जाती है ताकि हम अपनी आत्मा से जुड़ सकें। इस आत्मा को हे नाथ कहा जाता है। सुबह ध्यान करने से पहले भी कुछ मिनट के लिए इसे किया जाता है ताकि दिन की शुरुआत और अंत करके उस कनेक्शन को फिर से स्थापित किया जा सके। इस तरह दिन और रात भर स्रोत के साथ एक कनेक्शन स्थापित होता है। आरामदायक स्थिति में बैठ जाएं, धीरे से अपनी आंखें बंद कर लें और विनम्रता और प्रेम की भावना के साथ विश्राम करें। चुपचाप और धीरे धीरे इन शब्दों को अपने दिल के भीतर गूंजने दें। हे नाथ, तू ही मनुष्य जीवन का वास्तविक ध्येय है। हम अपनी इच्छाओं के गुलाम हैं जो हमारी उन्नति में बाधक है। तू ही एकमात्र ईश्वर एवं शक्ति है जो हमें उस लक्ष्य तक ले चल सकता है। शब्दों के सही अर्थ पर दस से पंद्रह मिनट तक ध्यान करें और उनमें खो जाने की कोशिश करें। आप उन्हें एक दो बार दोहरा सकते हैं। हे नाथ, तू ही मनुष्य जीवन का वास्तविक ध्येय है। हम अपनी इच्छाओं के गुलाम हैं जो हमारी उन्नति में बाधक है। तू ही एकमात्र ईश्वर एवं शक्ति है जो हमें उस लक्ष्य तक ले चल सकता है। अपने आप को इस प्रार्थना पूर्ण भावना में विलीन होने दें।